Hello everyone, welcome to my YouTube channel English in Hindi. आज मैं आपके लिए एक प्ले लेकर आई हूँ जिसका नाम है EDWARD II, जिसको लिखा है christopher marlowe ने। ये प्ले पब्लिश हुआ था 1592 में। इसका फुल टाइटल है the troublesome reign and lamentable death of EDWARD II of King of England with the tragical fall of proud Mortimer. इसमें जो कैरेक्टर्स हैं वो है EDWARD II, Prince Edward, Kent brother of EDWARD II, Gaveston friend of Edward जिसका फुल नेम है Piers Gaveston, younger Mortimer, elder Mortimer, ये दोनों चाचा भतीजा हैं, Earl of Lancaster, Bishop of Coventry. Play की शुरुआत होती है एडवर्ड वन की डेथ से। एडवर्ड वन के टाइम पे एक पियर्स गेवेस्टन नाम का बंदा था जिसको एडवर्ड वन ने एक्साइल दिया था, मतलब देश निकाला दिया था। तो क्यों निकाला दिया था? क्योंकि जो पियर्स गेवेस्टन है उनके बेटे एडवर्ड टू को बिगाड़ रहा था, क्योंकि ये दोनों गेज थे। तो इसके चलते पियर्स गेवेस्टन को एडवर्ड वन ने देश निकाला दिया। पर अभी एडवर्ड वन की डेथ हो चुकी है, तो एडवर्ड टू जो है वो किंग बन चुका है और अब वो पियर्स गेवेस्टन को री एंट्री देने देते हैं इंग्लैंड में। इस बात से नोबल्स बिल्कुल भी खुश नहीं होते, क्योंकि ये जो है पियर्स गेवेस्टन, इसको ये कमीना बोलते हैं कि ये वो इससे बिल्कुल नाखुश होते हैं, तो उसकी री एंट्री से ये बिल्कुल भी खुश नहीं होते। मॉर्टिमर और अर्ल ऑफ लैंचेस्टर जो है कंप्लेंट करते हैं एडवर्ड टू को कि जो नोबल पीपल हैं वो बिल्कुल भी खुश नहीं है पियर्स के आने से, लेकिन जो एडवर्ड है उनको उनकी बात को अनसुना करके पियर्स गेवेस्टन का welcome करता है। आर्च बिशप और नोबल्स जो है वो जब से गेवेस्टन आया उस तब से नोटिस करते हैं कि एडवर्ड का जो बिहेवियर है वो काफी चेंज हो चुका है। इधर क्वीन भी इस बात से परेशान होती है क्योंकि क्वीन की जो प्रेफरेंस थी एडवर्ड के लिए अब वो नहीं रही, अभी वो प्रेफरेंस जो है वो गेवेस्टन की हो चुकी है। एडवर्ड जो है वो क्वीन को बिल्कुल भी नहीं पूछता, वो गेवेस्टन के पीछे ही भागा रहता है। तो क्वीन इस बात से परेशान होती है, तो वो इन सब नोबल्स को बोलती है कि तुम लोग कुछ करो, गेवेस्टन जो है यहाँ से चला जाए, बट किंग को हर्ट मत करना, ऐसा कुछ करो। तो ये लोग क्या करते हैं, ये एक एग्जाइलिंग डॉक्यूमेंट बनाते हैं जिसमें लिखा होता है कि गेवेस्टन को देश से, यहाँ से इंग्लैंड से निकाला जाए या फिर उसको मार दिया जाए। तो एडवर्ड जो है उसको बहुत ही रिलेक्टेंटली, मतलब अनमने मन से उसको साइन करने पड़ते हैं। तो अंदर ही अंदर वो सोच रहा होता है कि मैं गेवेस्टन को वापस लाने के लिए कुछ ना कुछ तो करूंगा। Then जो क्वीन है अब वो खुश हो जाती है क्योंकि गेवेस्टन जो है वो चला गया है, बट जो एडवर्ड है वो अब क्वीन से बहुत रूडली ट्रीट करता है। अंदर ही अंदर एडवर्ड को पता होता है कि जो यंगर मॉर्टिमर है वो क्वीन में इंटरेस्टेड है, रोमांटिकली इंटरेस्टेड है। अगर क्वीन उसको मॉर्टिमर को मनाएगी कि गेवेस्टन को वापस लाया जाए तो मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। तो एडवर्ड जो है वो क्वीन को कहता है कि गेवेस्टन को वापस लाओ, मॉर्टिमर को बोल के तुम जैसा कहोगी मैं तुम्हारे साथ वैसा ट्रीट करूंगा, मैं तुम्हें उतना प्यार दूंगा जितना तुम्हें चाहिए।
तो क्वीन खुश हो जाती है इस बात से। क्वीन मोर्टिमर को इस बात के लिए एग्री करती है और मोर्टिमर जो है वो नोबल पीपल को इस बात के लिए एग्री कर लेता है। अब क्वीन जो है वो एडवर्ड को बोलती है कि गैवेस्टन को दोबारा बुलाने के लिए सभी राजी हो गए हैं। तो इधर किंग ऑफ फ्रांस नॉर्मैंडी में लैंड कर चुका है यहाँ पर हमला करने के लिए, लेकिन एडवर्ड जो है वो अपने एडवाइजर्स को बोलता है कि उस चीज पे बिल्कुल भी फोकस मत करो, अभी जो है वो गैवेस्टन वापस आ रहा है, उसके वेलकम में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर कोई हमला नहीं होना चाहिए, यहाँ पे कोई पंगा नहीं होना चाहिए। तो इस बात से मॉर्टिमर और लैंचेस्टर को बहुत गुस्सा आता है। वो क्या करते हैं, रास्ते में ही गैवेस्टन को वाउंड कर देते हैं, जख्मी कर देते हैं अपनी तलवारों के साथ। तो एडवर्ड को इस बात से बहुत गुस्सा आता है और उन दोनों को बोलता है कि तुम लोगों को ये सब भरना पड़ेगा। और इसको मॉर्टिमर जो है वो एडवर्ड को बोलता है कि तुम्हारी ये नीति बहुत ही गलत है, तुम अपने राजपाट की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो, बल्कि तुम अपने दोस्त के लिए इतने पागल हो चुके हो कि तुम्हें यहाँ पे हमलों की कोई परवाह नहीं है। एडवर्ड जो है फिर नोबल पीपल को रिक्वेस्ट करता है कि एक लास्ट टाइम मुझे अपने गैवेस्टन से मिलने दो, उसके बाद जैसा तुम करोगे मैं उसके लिए राजी हूंगा। अभी गैवेस्टन को मार दिया जाता है। अब इसका जो गुस्सा है, इसका जो रिवेंज है, वो नोबल पीपल पे कैसे निकालता है। प्रिंस एडवर्ड को, क्वीन को ये फ्रांस भेज देता है, कोई वहां पे उनकी केयर नहीं करता, ये दोनों वहां चले जाते हैं। और एडवर्ड और नोबल पीपल में बहुत बैटल होता है। एडवर्ड और नोबल पीपल में बैटल होता है जिसमें बहुत सारे जो नोबल पीपल है उनको कैप्चर कर लेता है, उनको कैद कर लेता है और मॉर्टिमर को टावर में फेंकवा देता है। मॉर्टिमर कैसे ना कैसे वहां से भाग जाता है, बच जाता है। और क्वीन भी क्वीन को जब ये पता चलता है कि मॉर्टिमर जो है वो बच चुका है, तो वो दोनों मिलते हैं और अपोज करते हैं, मतलब अपोजेज एडवर्ड, कि एडवर्ड के खिलाफ हो जाते हैं। अब एडवर्ड और मॉर्टिमर की लड़ाई होती है जिसमें एडवर्ड जो है वो हार जाता है, इसको कैद कर लिया जाता है। प्रिंस एडवर्ड को जो मॉर्टिमर है वो किंग अनाउंस कर देता है और केंट को उसका प्रोटेक्टर अनाउंस कर देता है और खुद क्वीन से शादी कर लेता है। अब मॉर्टिमर और क्वीन जो है सेक्सुअली और पॉलिटिकली इन्वॉल्व हो चुके हैं। तो ये क्या करता है मॉर्टिमर, ये मैट्रिविस और गर्नी नाम के दो बंदों को अरेंज करता है कि एडवर्ड को तुम इतनी बुरी हालत कर दो उसकी कि तुम उसको मारने लायक कर दो। अब जो केंट है उसको बहुत दया आती है अपने भाई एडवर्ड पे, तो वो उसको बचाने की कोशिश करता है। जब मोर्टिमर को इस बात का पता चलता है तो वो ऑर्डर दे देता है कि केंट को मार दिया जाए। लेकिन एडवर्ड थ्री जो प्रिंस एडवर्ड, वो रिफ्यूज कर देता है कि केंट को मारना नहीं है, यानी कि अपने चाचा जी की बात करता है, वो उसको मारना नहीं है, उसको कैद कर लो। तो मॉर्टिमर अब अंदर ही अंदर सोचता है कि एडवर्ड को जैसे ना कैसे करके मारना होगा अब, क्योंकि ये मेरा रास्ता रोक रहा है।
तो मोर्टिमर जो है वो लाइट बॉर्न नाम के एक बंदे को अरेंज करता है कि एडवर्ड को मार दे जो उसने एडवर्ड को मार दिया, स्टैब कर देता है, वो चाकू से उसको मार देता है। अब एडवर्ड थ्री जो है, जब इसको पता चलता है कि एडवर्ड टू की डेथ हो चुकी है तो मोर्टिमर को बीहेडेड करवा देता है, मतलब उसका सर कटवा देता है एडवर्ड थ्री, और अपनी मदर को टावर में फिकवा देता है, क्योंकि उसको पता है कि इन दोनों का ही हाथ है इसके पिताजी की कत्ल में। तो जो उसका सर कटवाता है मोर्टिमर का, तो वो जो सर है वो एडवर्ड अपने पिताजी की रथ के ऊपर रखता है और बोलता है कि मैंने आपका बदला ले लिया।